हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम टाटा पावर को कवर करने वाले हैं। टाटा पावर से रिलेटेड कुछ बड़ा अपडेट आ रहा है, वो देखने वाले हैं। तो सबसे पहले बाजार को देख लेते हैं। तो बाजार दोस्तों हल्की सी गिरावट के साथ अठारह हज़ार दो सौ तेईस रुपये पर ट्रेड करा है। बाजार ने लो लगाया अठारह हज़ार एक सौ चौरासी का और वहां से एक अच्छा खासा रिकवरी किया है। अब देखते हैं दोस्तों आगे और बाजार के रिलेटेड हमें क्या अपडेट देखने को मिलता है और जैसा भी आएगा अपडेट हम जरूर आपको कवर करेंगे। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलते हैं, सबसे पहले टाटा पावर का आज का परफॉर्मेंस देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं टाटा पावर की अगर हम बात करें तो एक सवा परसेंट की तेजी के साथ Stock दो सौ आठ रुपये चालीस पैसे पर ट्रेड करा है। प्रीवियस क्लोज था दो सौ पाँच रुपये पचासी पैसे, ओपन होता है दो सौ सात रुपये चालीस पैसे, हाई लगाता है दो सौ दस रुपये और लो लगाता है दो सौ सात रुपये। इसने दोस्तों जब ये तेजी दिखाई ना, तेजी में दो सौ रुपये का जो इंपॉर्टेंट लेवल था वो ब्रेक कर दिया। ये काफ़ी बड़ा एक प्लस पॉइंट हमें देखने को मिल रहा है। पाँच दिन की मैं बात करता हूँ, पाँच दिन में साढ़े चार परसेंट की तेजी आ गई। जो गिरावट आई थी दोस्तों यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, लगभग बारह साढ़े बारह परसेंट की, ये एक रिकवर होते हमें देखने को मिल रही है। अब कंपनी का मार्केट कैप जो है वो छाछठ हज़ार बासठ करोड़ का देखने को मिलता है। पीई अर्निंग रेशियो भी बढ़िया है, साथ में डिविडेंड यील्ड भी काफ़ी बढ़िया है। बावन बिक का ही बावन बिक का लो भी देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया है। अब देखिए टाटा पावर पहले क्या करता था, पावर इंडस्ट्री में खाली काम करता था, तो पावर इंडस्ट्री में इसका कोई नामो निशान नहीं था। कहीं से भी आप कंपेयर करोगे कंपनी लॉस ही निकालता था। लेकिन कंपनी ने जब से रिन्यूएबल एनर्जी वाला, ग्रीन एनर्जी वाला, सोलर प्रोजेक्ट वाला, इलेक्ट्रिक व्हीकल वाला और ऐसे मल्टीपल जो बिजनेस चालू किए अब से अपनी जो सब्सिडी कंपनी उनके रिलेटेड, जब से इसको काफ़ी अच्छा फ़ायदा मिलने लगा है और इसी के कारण Stock इतना ऊपर भी आया है और इसी के कारण हम इतना इस कंपनी को अपडेट आप लोगों को करते हैं। और अभी भी कुछ ऐसा ही अपडेट आ रहा है, वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं the economic time की साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लाया हूँ और यहाँ पर क्या अपडेट आ रहा है, टाटा पावर, टाटा पावर का जो एक सब्सिडरी कंपनी है टाटा पावर रिन्यूएबल एनर्जी, ठीक है, उसने दोस्तों एक प्रोडक्ट, एक प्रोजेक्ट को विन किया है। कर्नाटका का ये प्रोजेक्ट है, वहाँ पर दोस्तों हाइब्रिड प्रोजेक्ट ये करना है दो सौ पचपन मेगावाट का, ठीक है। तो टाटा पावर की रिन्यूएबल एनर्जी ने ये काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट जीता है। अभी अपडेट कब का है, ये कल का हमें देखने को मिल रहा है, अट्ठाईस तारीख का। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये जो प्रोजेक्ट है दो सौ पचपन मेगावाट का, ये काफ़ी बढ़िया देखने को मिल रहा है। ये बाइंड एंड सोलर प्रोजेक्ट हमें देखने को मिल रहा है जहाँ की कर्नाटका में लगेगा, ठीक है। और उसके साथ ही ये जो प्रोजेक्ट है दोस्तों, ये प्रोजेक्ट लगभग इसको चौबीस महीने के अंदर अंदर क्या करना है, कंप्लीट करना है। चौबीस महीने का इसके पास समय है। अब देखिए चौबीस महीने में अगर ये दो सौ पचपन मेगावाट का जो ये प्रोजेक्ट है वो अगर कंप्लीट करता है तो आप अनुमान ये लगाइए कि इसको कितना पैसा दोस्तों यहाँ से मिलेगा।
ठीक है, क्योंकि टाटा पावर क्या है दोस्तों, टाटा पावर काफ़ी बड़ी कंपनी है। काफ़ी बड़ी कंपनी कैसे, उसके पीछे टाटा लगा हुआ है। टाटा के पास पैसा कितना है, तो वो काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च करेगा और इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करेगा, लेकिन यहाँ से कमाने की भी बहुत अच्छी तरीके से वो सोचेगा। ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट हमें देखने को मिलता है एक अच्छे ग्रुप का। ठीक है, तो एक प्रकार से देखा जाए तो ये न्यूज़ हमें बहुत ही बढ़िया देखने को मिल रही है। मतलब इसकी जो ऑर्डर बुक है वो और मजबूत हो रही है। अब ऑर्डर ऑर्डर बुक से और क्या होगा, ऑर्डर बुक से दोस्तों कंपनी के ग्रोथ हमें पता चलेगी कि आने वाले समय में कैसा देखने को हमें मिलेगा। और ख़ास करके एनर्जी सेगमेंट, एनर्जी सेगमेंट को, ठीक है, एनर्जी सेगमेंट को भारत मतलब विश्व का नंबर वन बनाना चाहता है दोस्तों हमारे देश का गवर्नमेंट, कि अगर कोई देश उठ के देखे कि एनर्जी सेगमेंट की कंपनियां कहां पर है तो उसका नज़र सीधा भारत में आना चाहिए, ये सोचना है गवर्नमेंट का। तो रिन्यूएबल एनर्जी को या जो एनर्जी सेगमेंट है उसको गवर्नमेंट भी काफ़ी अच्छा सपोर्ट कर रही है। तो टाटा पावर पे आप ज़रूर फोकस करिए। और भी अपडेट हम देखते हैं और उसी के साथ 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 आप देख सकते हैं हम जी बिजनेस की साइट के ऊपर आ चुके हैं। ये अपडेट है दोस्तों 29 दिसंबर का। यहाँ पर बताया ये गया है कि टाटा पावर, टाटा पावर जो है दोस्तों लगभग 30% गिर चुका है अपने बावन बिक के हाई से। ठीक है, तो अब हमें यहाँ पर क्या करना है, बाय करना है, सेल करना है या होल्ड करना है, ये बताया जा रहा है। तो नीचे चलते हैं और पूरा डिटेल में देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें बताया गया है दोस्तों, यहाँ पर बताया ये जा रहा है हमें कि टाटा पावर को हम बढ़िया तरीके से यहाँ से बाय कर सकते हैं। ठीक है, जिसने ऊपर से बाय करके रखा है वो होल्ड यहाँ पर कर सकता है, किसी को बेचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो प्रोजेक्ट के बारे में मैंने आप लोगों को बताया सेम टू सेम वही प्रोजेक्ट का यहाँ पर अपडेट किया गया है। और बताया ये जा रहा है कि जो दो सौ बीस रुपये का एक इंपॉर्टेंट रिजेक्शन पॉइंट हमें देखने का टाटा पावर का, टाटा पावर अगर इस लेवल को तोड़ता है, ठीक है, तो आराम से 240, 260, ठीक है, और फिर 300 तक हमें जाते हुए देखने को मिलता है। कब? 220 रुपये के बाद। तो एक प्रकार से अगर देखा जाए ना तो ये काफ़ी बड़ा हमें अपडेट आते देखने को मिल रहा है टाटा पावर के ऊपर। अब छोटा सा फंडामेंटल कंडीशन भी एनालिसिस करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टाटा पावर कंपनी। अब टाटा पावर का क्या-क्या काम है आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, अबाउट में पढ़ सकते हैं, सब आपको पता चल जाएगा। ठीक है, 2025 तक का मैंने जैसा बोला ना कि ईवी में भी ये काम करता है, 2025 तक का इनका दोस्तों एक एम है या एक टारगेट है कि 1 lakh electric vehicle charging station बनाना है इनको, 1 लाख। अगर आप देख सकते हैं जब ये इतने सारे पूरे देश भर में ये चार्जिंग स्टेशन बना देंगे तो वहाँ से कितना पैसा इनको कमाने को मिलेगा। ठीक है, अब देखिए पी ई अर्निंग रेशियो बहुत बढ़िया है, मार्केट कैप भी अच्छा है, रिटर्न ऑन एम्प्लॉय की अगर मैं बात करता हूँ नौ दशमलव तीस परसेंट है, रिटर्न ऑन इक्विटी आठ दशमलव चार दो परसेंट का है, फेस वैल्यू एक रुपये का है, डिविडेंड यील्ड भी अच्छा है। अब गिरावट हुई है तो गिरावट में Stock ने 50 दिन का मूविंग एवरेज तोड़ दिया, अब 200 दिन का मूविंग एवरेज तोड़ दिया।
इसके साथ ही इस अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों क्वार्टरली परफॉर्मेंस की, तो क्वार्टरली परफॉर्मेंस भी आप देख सकते हैं। सितंबर क्यू में कंपनी ने चौदह हज़ार करोड़ की सेल्स की थी, जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो अच्छी थी, लेकिन क्यू ऑन क्यू बेसिस पे अच्छी नहीं थी। उसके बाद से इसकी पिटाई भी काफ़ी ज़्यादा हुई है। तो अब एक्सपेक्टेशन ये है कि क्यू थ्री का नंबर एक अच्छी तरीके से हमें देखने को मिलेगा। उसके साथ ही दोस्तों इसका अगर मैं आपको प्रॉफिट दिखाऊं तो कंपनी ने सेल्स कम किया लेकिन प्रॉफिट अच्छा निकाला, क्योंकि ये प्रॉफिट पावर इंडस्ट्री से नहीं आया, ये रिन्यूएबल एनर्जी से, सोलर प्रोजेक्ट से, इलेक्ट्रिक व्हीकल से आया है और वहाँ से कंपनी ने 935 करोड़ का मुनाफा निकाला है, जो क्यू ऑन क्यू बेसिस पे भी बहुत जोरदार है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी बहुत जोरदार है। वहीं सालाना तौर का अगर मैं आपको परफॉर्मेंस दिखाता हूँ, मार्च 2014 जब यहाँ पर कंपनी खाली पावर इंडस्ट्री में काम करती थी तो 35,726 करोड़ की सेल्स जो घटती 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 कहाँ तक आ गई थी। फिर कंपनी ने धीरे से दोस्तों एनर्जी सेगमेंट का बिजनेस चालू किया और आज कंपनी का सेल्स आप देख सकते हैं बयालीस हज़ार आठ सौ सोलह करोड़ पर पहुँच चुका है, क्योंकि एनर्जी, एनर्जी सेगमेंट जो है वो 2020 से ही चालू हुआ है और यही अब टाटा पावर को ऊपर लेके जाएगा। अब यहाँ पर कंपनी का प्रॉफिट देखिए 12 करोड़ के आसपास का था, मात्र 12 करोड़, आज इक्कीस सौ छप्पन करोड़ के आसपास हमें देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज कंपेयर कर लें, सेल्स ग्रोथ 36% की तेज़ी से अब आगे बढ़ रही है, प्रॉफिट ग्रोथ वो है 70% की तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। पहले कंपनी पावर इंडस्ट्री में काम करती थी ना दोस्तों, तो पावर इंडस्ट्री से उतना कुछ रेवेन्यू नहीं निकाल पाती थी, लेकिन अब कंपनी ने जब नए बिजनेस ऐड कर लिए अपने पोर्टफोलियो में, जब से एक अच्छा रिटर्न इसको मिल रहा है। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देखिए, प्रमोटर्स के पास एक अच्छा खासा स्टेक है, फॉरेन इन्वेस्टर को आप यहाँ पर देख सकते हैं कितना शानदार स्टेक देखने को मिल रहा है, उन्होंने स्टेक को बढ़ाया भी है। डोमेस्टिक इन्वेस्टर के पास भी अच्छा स्टेक है और गवर्नमेंट के पास भी एक अच्छा खासा स्टेक हमें देखने को मिलता है इस कंपनी का। तो ज़रूर दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, टाटा पावर को अपनी फोकस में रख सकते हैं। और अभी जो अपडेट आया है ये कॉन्फिडेंस फील्ड करने वाला है, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा तो डेफिनेटली आप दोस्तों अपनी पोजीशन को बनाकर रखोगे टाटा पावर के अंदर। कोई फ्रेश एंट्री लेना चाहता है दोस्तों तो वो प्रॉपर स्टडी करें, देन उसके बाद इसमें फ्रेश एंट्री ले, ठीक है। तो ये था आप लोगों के लिए एक धमाकेदार अपडेट। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो थैंक यू दोस्तों।